Khesari lal Yadav को इस अवार्ड शो से बाहर करने के लिए इस हद तक लोग गुजर जाएंगे, इसका अंदाजा किसी को नहीं था। आप लोगों को बता दें कि इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे कि IBFA जो अवार्ड हो रहा है दुबई में, उस अवार्ड से Khesari lal Yadav को बाहर करने के लिए बहुत ही बड़ा षड्यंत्र किया गया है, जिसका पूरा खुलासा आपका भाई इस वीडियो में आपको करके बताएगा। बस आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan में। आज के इस वीडियो में आप लोग को बता दें कि Khesari lal Yadav को IBFA Award से बाहर करने के लिए लोग बहुत ही बड़ा षड्यंत्र कर रहे हैं। भोजपुरी इंडस्ट्री में अक्सर ऐसा देखा गया है कि एक स्टार को अगर आप इनवाइट कर रहे हैं तो दूसरे स्टार को आपको इग्नोर करना पड़ेगा। तो हो सके कि आप लोग को बता दें कि अभी हाल फिलहाल में जो अवार्ड शो हुआ, जो कि आप लोग देखे होंगे दंगल प्ले स्क्रीन अवार्ड जो 2023 हुआ, उसमें pawan singh नहीं पहुंचे थे, आप लोग सभी को पता है। तो उस अवार्ड शो के जितने भी हम लोग वीडियो अपलोड कर रहे थे तो उसके नीचे एक ही कमेंट आ रहा था कि देख लेना दुबई वाला अवार्ड में तुम्हारे Khesari lal Yadav को कोई नहीं पूछेगा, ऐसा मतलब कुछ लोग कमेंट कर रहे थे। तो यहां पर मैं बता दूं कि Khesari lal Yadav को न पूछना ये तो किसी की मजबूरी बन गई है। मतलब Khesari lal Yadav को अगर वो पूछते हैं तो उनको अगले स्टार को नहीं बुलाना पड़ेगा, अगले स्टार को बुलाते हैं तो Khesari lal Yadav को नहीं बुलाना पड़ गया। मतलब ये क्या हो रहा है, कब तक ये भोजपुरी इंडस्ट्री में होगा भाई, एक दूसरे को देखकर एक हट जाएगा, ये बहुत ही गलत है। और एक बात और आप लोग को बता दें कि जिन लोगों को लगता है कि Khesari lal Yadav मतलब जहां pawan singh जाएंगे वहां Khesari lal Yadav नहीं जाएंगे, तो एक बात आप लोग को यहां पर क्लियर कर दूं कि Khesari lal Yadav ने आज तक कोई वैसा बयान नहीं दिया है, चाहे Khesari lal Yadav ने आज तक वैसा कोई कारनामा नहीं किया है कि जहां पर pawan singh जाएंगे वहां पर वो नहीं जाएंगे। अगर Khesari lal Yadav को आदर पूर्वक बुलाया जाता तो वो जरूर हर अवार्ड में जाते हैं और जहां पर इनको आदर मिलता है वहां पर ये जरूर उपस्थित होते हैं। लेकिन आप लोग को बता दें कि ये दुबई में जो अवार्ड शो होने वाला है जिसका नाम IBFA है, उसमें Khesari lal Yadav नहीं जाएंगे। क्यों? क्योंकि Khesari lal Yadav के ऊपर पहले से ही षड्यंत्र कर दिया गया है। उस अवार्ड शो का डेट जो है 15 मार्च को रखा गया है और आप 15 मार्च को आप लोग सभी को पता है कि हमारे ट्रेंडिंग स्टार Khesari lal Yadav का जन्मदिन है। और इस बार Khesari lal Yadav का कहना था कि इस बार मैं अपना जन्मदिन अपने परिवार अपने फैंसों के बीच मनाऊंगा। मतलब हर बार तो केक वेक काटता ही हूं, हर बार काम के वजह से मुझे फुर्सत मिलता ही नहीं है, लेकिन इस बार उनका जो बर्थडे होने वाला है उस पर Khesari lal Yadav कुछ अलग करने वाले हैं। गरीबों को कम्बल बांटना और विकलांग लोगों को व्हील चेयर जो उनको बांटना है, जो कि Khesari lal Yadav वादा किए हैं, उसको तो पूरा करना ही है। तो इसीलिए लोग देखे कि ओ 15 मार्च की इसको व्हील चेयर बांटना है, तो चलो हम लोग 15 ही मार्च को अवार्ड शो कर देते हैं, ताकि मतलब सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, ताकि खेसारी को ये लगे भी नहीं कि उसको हम नहीं पूछे और वो आए भी, मतलब कुल मिला जुला हुआ षड्यंत्र है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि भोजपुरी इंडस्ट्री में कितने गंदे गंदे ये षड्यंत्र किए जा रहे हैं और ऐसे ही षड्यंत्र के वजह से हमारा भोजपुरी इंडस्ट्री को आज जहां होना चाहिए उस स्तर पे हमारा भोजपुरी इंडस्ट्री नहीं पहुंच सका है। मानते हैं कि भोजपुरी इंडस्ट्री प्रगति कर रहा है, लेकिन इस प्रगति में ऐसे ऐसे जो रोड़े आ रहे हैं ना, ये भोजपुरी इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचा रहे हैं और ये बहुत ही गलत है। चलिए पूरा बात मैंने क्लियर करके आप लोगों को अच्छे ढंग से समझा दिया हूं और उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छे ढंग से समझ में आ गया भी होगा। तो जिन भाइयों को मेरी बात समझ में आई वो एक काम कीजिएगा कि वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार के भोजपुरी इंडस्ट्री की सच्ची खबरें आपके लिए आपका दोस्त हमेशा लाता रहता है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।